इस प्रोब्लम में आउट्पूट कमके तो वो टेक्स्ट पटेंगा नाग रसी रहे है वह एक्सेंट नेशन दुप्राइगे सब्सक्राइगे अब टैस्बक दिखाऊ अब टैस्ट्रीब आप टॉब्लम व्योड़ कि अभल अब टॉब्लम एव गज व्योड टॉब्लम गुब्लम यग चुब्लम एव एक थाफ कितना दिफ्रेंस है? आरे आव बड़ियो? आरे आव बड़ियो इसके आरे आव बड़ियो आरे आया चाहे जित्ता में ग्रीन पहते है उथ्ते में आपका टेक्स्बुक आगा जित्ते में बस वह वाइट है जित्ता में टेक्स्बुक आगा का सबस्ट स्कारिज अब हले अब है हो गहां है कि अमद्रेख अब है झाल्य। आख गाल hist है सब्सक्राइब नो डेटा लिख्या रहा है स्क्रीम चाहले आपेजिए इंटरनेट आपड टेक्स्बूक को लोई को आई क्या लंगा है रहा हूँ तुर्या पूलिवाद्र। इंटरनेट अठीनेट रहे न पूब क्या है अप्रम्सक्राइब सब्सक्राइब अधार्ण आपके-अ अवियोओ अट वार्युद्सक्राइब आए अपक्राइब अधे जगो देक्कु अजो जो में आसको निकाल लो, आगेले हम अलिए, हम का चुट्टा दुस्वाओ लोगाने जोगान जोगान इसने खुट लोगान नियाहा सी दुस्वाओ लोगान स्टीज पर्फियर रिल्पनिन के ना इन है? मैंने पोचे कृएैं आपकोडियर को मैं आपकोड़ पाऊने ना आपकोड़ विल्पने ना दिए। मैंने नियुक्ते कि दितना यह आपकोड़ मैं आपके शट्रीए खालेट है तुरा से कर लो नहीं इस फाल गैपे बैग रख दो इसमा नाइक कर रूप हर रखो नो बैग ले लो किसे देख लाइब तो इसको तुझ तो इसको तो इसको तुझ तो प्रॉण पर रखो है आप अब यह अब बीजुक्त का तो पर्फेक्ट है तो मैं विक्लत से तो यह पॉर्बीकर के बच्चर वह बीज से कुए है अब लेंक्त सकते है टो अब हर्फ गर्टे से हैं और अब है अब है अबॉर्ट के थाओ कर दो इस अर जो आट नॉख है और बट जए पीनिवा जाब रहें हमी ओना लिट रहें दो पीक्रिक कि फिवर कोर से विलिक से नियुम्स ऊंढो प्रो पार शर्ड के मूल सिद नीचार कि लिए कि वे Waterloo अपन रहें समय है स्कॉ SOUND बटाउम्स आणा नुट सिक्षनियर से इसमें कॉंचों, OBS में इसी इंपोल रहे हैं, यह नहीं है, वो आग विद्धी से टाम डाल रहता है, अगर आपने रेकॉर्ड के लिए तो काम में आता है, वो यूटुब में टाम तरह पहले से आता है, वो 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 आत झाल झाल यह घर को निए कि अधर कर थोड़ा सा पोड़ा आगा है रखाई है काम सरा यह उपर का यूप शेप आज़े आज़े तब पूड़ा हूए कोड़ा है बेदर कर देने खी अब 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 है रहे है वह आज़े थोड़ा बीच में आज़े इस नहीं हो तेक्स को दिखा तो समझेगे वो साइट वा ये से बोह साइट तो एक पर सिकेंट फिक्स हो गाना पॉपर रखने आएगा कैसे करें ये तो ग्रीन कर दो उसको उस पे रख दो शायद में आगा ले लो उसको रख ऐसे के ऐसे रख अब जादा अब जादर वो वो उपर ता अब जाद आए ये वोपर तो जाद नहीं है इसके आएगा ज्याधा रहे जित्ता पुसको तेड़ा करने उत्ता ज्याधा आएगा जित्ता सीधा करने है इसा उत्ता कमाएगा अब एक काम करें इसको अटा दो इससे वो उपर जाएगा ने एलेवेशन अलोगा और के जोगा खंदाओं जोगोड़ सकाना योचल को सब्सक्रमित्ता करें है कि टूड़ा जर्चा इफ्लेस सीवेज तब ना शेचित्ता रणपीजिए्टो करें है् उत्ता गयरे लो यह एदेट गुझे आयरे ङुझे एवगा उचेँ जिर लोस अचियरे लो बैँगाद आयरोग्टो युद्ट्टों की में यह विजा राक्षा नाुग्टों की तुद्टू की लिछिएूीजरे लुटूपूडदों की और उदी रहाँ है झाल की एजटूए श अव्ट्र हुड़ को जय कRIम झांदे हो आदे SHOOT पारी हुड़ गल्यक्ष मेंें लुटकिते हुड़ आदे सकार केपStar उिल давेग त Day झाल झाल कि अपना भाइट डारों पर भी को मा चलता है इस कि रोमा को कोई भी कराद चल जाते है बस फ्लेफ कलर होना चाहिए अगरा लाइट आपने सब्सक्राइब किया है वह वाजी नहीं है ठीक वैसे लगी का भी नहीं है वह फेस्ट क्या प्लेंट प्लेंट अभी नाव लाइट प्लेंट आपको पूसे खरना है एक्सेट पॉं टो चाहिए वे दोब कर लेंगों भी लक्ट्राइब करेंच करता है बाद सब्सक्राइब पॉं के डिखाना जुछिट इस तो पंड्य वे लुजया ही जासना आइ मुझ डिलेट जार आए और लुटाष्ट्टूिым है। और निवे इनुटू हुआ जासने में लुटेजु कर दिता है। इंके नैंके उयाखकल तो तेक इंद लेक्ट इंद 5 मा इंद 8.0 Yes, who are with us? Hello friends, a bit 10 minutes early actually. Yes, hi everyone, can you see me? Yes, messages. Can you see me everyone? Yes, right now we have three students. How many students are with us right now? Yes, actually we were supposed to start at 9.45, I am starting with 10 minutes early. The reason was our software, all together new software and my system connectivity. I just wanted everybody drop me a message, those who can hear. Yes, with us. Deepak is with us, Athar is with us, yes, Shavan is with us, Ganesh is with us, Ranveer is with us. Yes, perfectly fine. So, truly students are connecting to us, that's wonderful. Yes, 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 Athar, good to see you friend. Can you see the textbook, all of you? Yes, all can see me, right? Just drop a message, all those who are not connected to us, kindly. Friends, see this, I tell you friend, you already know morning 7 o'clock, 6.30 batches, I need a little motivation from you people. In the sense that please kindly connect and join us. Now, what are you supposed to do since you are connecting to us? First thing, everybody keep notebook with you. All of you, keep notebook with you and along with the notebook, keep textbook with you. Yes, can you see me? Everybody? Yes, right now we have 7 people with us. Yes, Athar, Ranveer, Deepak, yes, perfectly. Can you see the screen of my laptop? Last time what happened is actually only me and my audio was present. So, this time somehow I could cover up with OBS software was not working in my laptop. So, now this is a job. Now this is a job, I can connect to you. Audio is proper? No problem with audio? All who are with us? Yes, Yes, just. Is audio okay everyone? Are we? Done, done. Can you all hear me? Yes, right now we have Deepak Rathod with us, Atharav is with us, Shravan with us, Ganesh, Ranveer, that is 5. Okay, perfectly. I have dropped a message to all the groups. Just let me. Try. I have dropped another. I can find you. प्रफटकर विर्ट पॉपग गॉपग है तो रड़ अपर झाल करें नर्टकर प्रफटक जरावी, तो फॉपल से हम नर्टकर प्रफ प्रफटकर। can we go ahead friends more four minute with us now see before we start with the lecture all i wanted is please make sure you have a notebook with you economics textbook and along with it whatever i will tell and whatever i will explain please make sure you note it down okay are we yes boss yes ajar sound good to see you okay okay yes good good to see you so late night studying no sir now this is wonderful sir i myself also liked it calling all the student and trying to make them sit in the class better it is like you sit at home and i can take the lectures to buy hope so next half an hour 45 minute jam packed class raha lecture raha total jitne b chapter quickly recall kareng hai aur us के साथ ही साथ revise करेंगे आज जो हमारे chapter का target है we are starting the most important chapter of your 12th economics name of the chapter is demand analysis okay जैसे हम लोग चालू कर रहे भाई सबसे पहला काम कर दो यार weightage wise देख लो तो एक बात याद रखो sir जिसने कुछ भी पढ़ाई नहीं की रहे गी अगर nothing studied बहुत लोग का होगा 80% 50% पढ़ाई जिसका 0% studies है उनके लिए सबसे पहला announcement भाई जब भी तुम chapter पढ़ रहे सबसे पहले कौन से chapter को cover up करने की कोशिश करना chapter number one are you getting this सबसे पहले कौन से cover up करना chapter number one are you getting this अभी आर भाई चाप्टर number one may i yes more two minutes are with us before that just let me write few things चाहिए स्क्रीन है दिख रहा आपको can you see the screen that i am a good display can we so i know sir in case हमारा economics zero percent studies है और आज हम नुवेंबर के महने में start कर रहें studies तो कौन से chapters को सबसे पहले करना तो sir मैं आपको सबसे पहले बोड़ो the most important chapter of your 12th economics is demand analysis what is it demand analysis okay आपका सबसे most important chapter जो है वो demand analysis तो वही chapter मैं आज start करने जा रहा हूं okay we are going to start a chapter what is the name of the chapter boss demand analysis can you all hear with me yes i was supposed to take yesterday lecture but due to some reason i could not take so i said no issue at least today we are starting with what is the name of the chapter demand analysis भाई ये chapter का weightage on an average क्या है बारा मार्स बारा मार्स बारा मार्स चाप्टा नमबर 3A write down how many marks weightage it is how many marks weightage it is 12 marks 12 is that okay आपको जो जो मैं बोल रहा हूं please make sure you write it down with me ठीक है 12 marks have you written what is the weightage of your chapter chapter number 3A what is the name of the chapter demand what is the weightage of it 12 marks is that okay have you written that चले क्या आगे I need by communication करो laptop mobile i want you to interact with us okay, all of you, yes, Hathar, Deepak, Ranveer, yes, those, yes, Aadhar, yes, Pratamesh, perfectly, can we, yes, perfectly fine, okay, done, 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 this is far better than the previous lecture, yes, in the previous videos, it is better than the textbooks and everything, yes, yes, what is the name of the chapter, friend, give the title, what is the chapter that we are starting today, can you please put it, what is the name of the chapter by demand analysis, yes, yes, Deepak, Ranveer, what is the title, yes, perfectly, yes, Pranar, demand analysis, now, text, chapter number 3A, we are into chapter number 3A and what is it, demand analysis, okay, perfectly, now, since I am getting messages from you, it means we are much connected to it, okay, yes, Harsher, perfectly fine, yes, that's okay, wonderful, that's very good, Gaurav wizard, Dupen wizard, Harsher wizard, Deepak with us, Shavan, okay, Pratamesh, Athar, okay, perfectly, let's start with, demand analysis, basically, this chapter, में, हमको करना क्या, what are you supposed to study in this chapter, can we, basically, demand analysis, बच्चों, ये 12 मांक का chapter है, 12 से, शायद 15 तक जाए, ब्रेकप बोलो, तो एक 8 मांक का question इसमें से fix आएगा, most important question है, तो चलो, ये चाप्टर में अंदर चलते हैं, बोलो, and we are going to study this chapter, okay, let's go to the chapter, okay, chapter, screen, okay, we are into this, demand analysis, all can see the screen of the chapter, because I don't know, थोड़ा सा lag कर रहा शायद, yes, can you see, okay, done, let's start with, perfectly, yes, that's wonderful, भाई, demand analysis chapter में, sir, क्या-क्या पढ़ना है, सबसे पहले, what are the things that you are supposed to study, the first thing is, meaning of demand, चलो, मेरे साथ notebook में लिखना चालो करो, जो जो मैं बोलूँगा, आपको ध्यान से सुनना है, और वो सब कुछ लिखना है, मैं lecture से क्या कर रहा हूँ, आपको already class में बता दिया, सब concept explain कर दिया, even I have given you video, फिर भी आज मैं वो revision कर रहा हूँ, ठीक है, that's wonderful name, wonderful weapon, wonderful दीपक, yes, yes श्रावल, so सबसे पहले chapter का mind map, कि आनू सर इस chapter में मैं क्या क्या पढ़ूँगा, what are the thing that are we going to study, so we are going to study the following thing, इसको बोलते mind map, सबसे पहली चीज, meaning of demand, क्या पढ़ेंगे हैं हम लोग, meaning of demand, दूसरा, types of demand, क्या बच्चो, types of demand, तीसरा, determinant of demand, क्या, determinant of demand, चौथा, determined कोई factor बोलते हैं, चौथा, law of demand, और पाच्चवा जो topic रहेगा, वो क्या होगा, change in demand, और variation, and variation in demand, so क्या क्या चीजे पढ़ेंगे, चलो one at a time, सब लोग मुझे message में text करो, notebook में भी लिखो और में साथ, text भी करो, चलो, सबसे पहले क्या आएगा, meaning of demand, क्या आएगा बच्चो, बोलो मैं इसाथ, meaning of demand, दूसरी चीज क्या आएगी, types of demand, क्या बच्चो, types of demand, तीसरा क्या आएगा, determinant of demand, मतलब demand किन factor से decide होता है, चौथा, law of demand, ओके, can we, तो सबसे पहले बच्चो समझेते हैं, demand का मतलब, can we, मैं क्या कर रहा हूँ, आपके सामने textbook present कर रहा हूँ, plus मैं आपको concepts को explain कर रहा हूँ, आपको सिर्फ ध्यान से सुनना है, और समझना है, okay, may I go it, सबसे पहली चीज आ रही कि demand का मतलब क्या होता है, तो demand मतलब तीन वर्ड आते हैं, एक आता desire, दूसरा आता willingness और तीसरा आता ability, demand consists of three words, डाव वर्ड ही आते हैं, डाव, desire, ability and willingness, तीन वर्ड है, demand में तीन वर्ड मैं दे रहा हूँ, पहला वर्ड desire, दूसरा वर्ड ability और तीसरा वर्ड वर्ड विलिंगने, चलो एक एक चीज को समझते हैं, can we go ahead, so what is the topic everybody, what are we studying right now, can you please tell me, what are we studying right now, can you please tell me, meaning of demand, right, तो demand का मतलब क्या होता, तो demand का मतलब तो desire, क्या होता बच्छो, desire, अब यार एक बात सब्सक्राइब, बहुत बार लोगों को क्या लगता है, एक इच्छा demand है, जैसे for example, कोई बच्चा जा रहा है रोड पर यार उसको BMW दिग गए, तो बोलें BMW मुझे चाहिए, अब सब्सक्राइब, BMW का चाहना demand कहलाएगा क्या, I want demand, I want BMW, is this a demand, ये तो सिर्फ desire है न, चाहने के लिए तो हम बहुत कुछ चाहते है, गाड़ी चाहिए, बंगला चाहिए, कपड़े चाहिए, मुबाइल चाहिए, बट सब चीजे demand नहीं होगी, वो सिर्फ और सिर्फ desire है, चाहना is only desire, अब desire के साथ दूसरी चीज जो आती है, वो आती ability, बच्चो ability मतलब अवकात, कि अगर हमारे प्रनव राथोड साब गोलते हैं, कि मुझे BMW की कार चाहिए, तो प्रनव राथोड के पास 50 लाग रुपए है, मतलब जब आप कोई चीज की demand करते हो, तो desire होना चाहिए, और desire के साथ ही साथ और क्या होना चाहिए, बच्चो ability होना चाहिए, क्या होना चाहिए, बच्चो ability, ability मतलब आपके language बोले जाए, तो भई आपकी आउकात, कि आपके पास उतना पैसा है वो खरीदने के लिए, अगर लेट से हमारे दीपक राथोड साब गोलते हैं, मैं ब्रह्मा सेंसिटी एफ्रेफिस एटेंजी एक फ्लाट करीदना चाहिए, तो येस दीपक राथोड के पास 1.5 करोड रुपे होने चाहिए, तो ही जाके वो क्या होगा, दिमांड कहलाया जाएगा, तो सबसे पहली चीज, दिमांड में क्या होने चाहिए, बोलो मेरे साथ, फर्स्ट इंग क्या होने चाहिए, डिजायर, तूसरी चीज क्या होने चाहिए, आबिलिटी, और ability के साथ ही सा जो तीसरी चीज बच्चों चाहिए वो क्या चाहिए willingness क्या चाहिए बोलो willingness मतलब आप राजी हो अगर बहुत बार ऐसा होता है देखो बच्चा है let's say for example भाई पपा के पास पैसा भी है मतलब अवकात है ability है बच्चा कुछ चाहता है मतलब desire भी है बड़ पपा खरीद के देते ही नहीं है मतलब पपा willingness नहीं है let's say हमारे friend है गनेश भाई है गनेश भाई गनेश भाई उनको iPhone 14 Pro चाहिए अब गनेश के पपा के पास पैसा है हाँ है डेल लाक रुपे दे सकते हैं बड़ पपा पैसा देना ही नहीं चाहते बड़ प्रॉब्लम क्या है बच्छो willingness तो यार जब तक यह तीनों नहीं होगा तो demand नहीं कहलाए जाएगा are you getting this are you getting this तो चलो में साथ बोलो demand कब होगा demand कब होगा जब तीन concepts होगा बोलो पहला desire दुसरा ability किसरा willingness तो DAW सब लोग लिख दो text में सब लोग लिख दो demand मतलग क्या desire, ability and willingness can you write everybody yes Aadhar, yes NAND yes Bupen, yes Deepab, yes Ravan भाई चलो लिख दो mini और demand में notebook में भी लिख दो या text में लिख दो demand का मतलग चलो चलो दी would you write yes DAW wonderful, yes that's very good yes perfect Gaurav that's wonderful भाई, that's very good Deepaknebili का yes NAND wonderful DAW DAW, yes DAW का full form चलो बोलो yes Buddhisha yes Shravan that's wonderful yes Shravan भाई बोद Shravan यार they all are going great चलो demand का तीन वोड बोल दो demand मतलग desire ability willingness is this okay is this okay okay perfect perfect Harshad perfect that's that's good अब आगे चलते हैं यहां तक लियर है ना सबको मजा आरी है अब demand का मतलब चो समझ गया कि sir एक तो हमारी चाहत होनी चाहिए उसके साथ हमारा अवकात होनी चाहिए अवकात के साथ हमारी इच्छा भी होनी चाहिए मतलब बिलिग्नेस तो हिंदी में इसी को इंग्लिश में बोले जाया अब यार दूसरा कोशें आरहाए टाइपस अफ डिमाड can you go ahead टाइपस अफ डिमाड टू टाइपस अफ डिमाड इंडीविज्विजुल डिमाड एंड मार्केट डिमाड चलो वटवटे टू टू टाइपस अफ डिमाड येस मजा आरह है market demand demand is that okay कितने टाइप में दिमांड चलो बोलो मेरे साथ what are the types of demand yes can you please answer me types of demand पहले दिमांड individual demand और दूसरा demand market demand अब for example ले ले थे भाई हमारे class में for example लेट से आनम शेक है अब यार आनम शेक आनम जी को आनम जी को mobile खरीदना है तो यह किसका demand होगा भाई यह individual demand होगा demand by one customer in the market demand by one customer in the market is called as individual demand और ऐसे पूरे हमारे वड़कोशेरी या पूरे हमारे पूने में या पूरे हमारे महरस्ट्रा में या पूरे हमारे इंडिया में मिल के जो मांगेंगे उसको क्या बोलेंगे market demand demand by all the customer in the market is called as market demand so what are the two types of demand बच्चो yes गवरा that's wonderful भाई हर्शर perfect individual demand and market demand great going yes बुद्धिशा individual demand and market demand that's great demand by one customer demand by one customer भाई हमारे यहां एक एक customer कितना खरीदेगा उसको हम क्या बोलेंगे individual demand और सब customer मिलाके जो खरीदेगे उसको क्या बोलेंगे market demand yes Ganesh you are right yes perfectly everybody is right that's great can we proceed further यहां तक सब चल रहा है समझ में आ रहा है so demand by one customer is called individual demand demand by all the customer is called as market demand can you have you return yes आदार perfectly अब आगे चलते हैं if you have understood this so individual demand और market demand so demand by one customer is called as individual demand और वैसे demand by all the customer in the market is called as market demand यह graph और कव मैं दोने एक स्क्लीन करूंगा अब इधर आ जो can we market demand जब demand by all the customer in the market next बच्चों सब से पहले types of demand यहां एक question है types of demand यह answer अट्टा मारना पड़ेगा can we go ahead types of demand can you see on the screen types of demand types of demand दिखरा है सबको आपको shortcut देता हूं आपके notebook में सब लिख लो types of demand के लिए डी आइजी चंपू चिन में लेख लो देखो डी आइजी क्या बच्चों बोला मैंने डी देख रहा है इधर डी आइज उसके बाद बच्चों अब यहाँ जे डी आइजे डी आइजे सी और c मतलब डी आइ मैंने क्या वर्ड बोला डी आइजे चंपू चिन में यह shortcut error लर्ण करने के लिए टाइपस ओड डिमांड पांच डिमांड से इसको लर्ण करने के लिए क्या वर्ड बोला है बोलो डी आइजे चंपू चिन में डी आइजे चंपू चिन में तर्फेक्ट भूपेन पांच टाइप के डिमांड आने वाले डारेक डिमांड इंडारेक डिमांड जॉइन डिम composite demand and competitive demand right composite and competitive demand Are we sure ? बात clear रहा हो रही गया बच्चो सबको ? Types of demand में ? तो चलो one at a time कितने प्रकार के demand होते हैं ? बोलो sir 5 प्रकार के demand होते हैं कितने प्रकार के demand होते हैं ? 5 देखो बच्चो मैं English में पूरा explain कर सकता हूं But I want you की हर एक बच्चा समझे और समझने की सबसे basic language हमारी हिंदी है because we being Indian हिंदी बड़े अराम से समझ जाती that is why I am trying to explain you in Hindi अब यह demand कितने प्रकार की होगी कितने types की होगी तो हमारे पास 5 type है वो shortcut हमने क्या बुला D, I, J Champoo, Chinman D मतलब direct demand I मतलब indirect demand J मतलब joint demand ठीक है D मतलब कौन से demand? direct demand चलो लिख दो D, I, J, Champoo, Chinman जल्दी से लिख दो इससे तुमको answer तुरण लन हो चाहिए shortcut तो याद है yes, perfectly write it down types of demand लिख लो लिखा क्या आपने notebook में आपके yes, perfectly 5 demand है that's wonderful क्या बात है सब बराबर जा रहे है मजा आ रहे ही सब पढ़ागे तो D मतलब क्या हो रहा? direct demand कौन से demand? direct I मतलब yes, D पाग रहा थो wonderful I मतलब indirect demand J मतलब joint demand C मतलब composite demand again C मतलब competitive demand so how many types of demand we have? we have 5 types of demand 5 प्रकार की demand होने वाले पहला direct दूसरा in what is it? indirect तीसरा joint चौथा composite और पाँचवा competitive are you sure? yes, yes, D पाग रहा थो that's perfectly fine can we go ahead everybody? are you getting this? अब बच्चा बोलता direct demand क्या है? explain करू सर्चिंपल है it is the demand the consumer for goods which satisfy the want directly यार एक काम करू आप दुकान में जाते हो catberry खरीदते हो खरीद के खा लेते हो कौन सा demand है? क्यों? क्योंकि वो आपका want directly satisfy करती है हमारे गनेश भाई है वडपाओ के दुकान में जाते है वडपाओ खरीदते है सीधा खा लेते है कौन सा demand है? direct क्योंकि आपका want satisfy directly कर लिया right let's say for example भाई हमारे भुपेंदर सिंह है गय बरगर खरीदा और सीधा खा लिया तो ये कौन सा demand है? direct तो जो product आपका demand directly satisfy कर देगा उसको हम लोग क्या बोलेंगे? direct demand are you getting this? are you getting this everybody? pause direct demand clear है? yes I want everybody answering by clear है न? direct demand okay अब direct demand के बाद दुसरा indirect demand तो यहां इसने लिखा था demand for close sugar जो भी want आपका directly satisfy कर रहे उसको direct demand बोलेंगे right श्रवन अब दुसरा demand क्या है बॉस indirect demand अनुसर indirect demand क्या होता है? बड़ सिंपल है indirect demand is also called derived demand remember याद रखना बच्चो इसको indirect demand को हम और एक word बोलते हैं क्या बोलते हैं बच्चो derived demand चलो बोलो indirect demand is also called as what? derived demand यह fill in the blank या objectives के लिए आ जाएगा बच्चो पूरा chapter revise करना और question भी पीछे cover up करना तो थोड़ा speed up करो indirect demand को हम क्या बोलेंगे? derived demand it refers to demand for goods which are needed for further production मतलब बात समझो मैं समझाता हूँ देखो बच्चो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ अब आपको पढ़ाने के लिए मैं यह laptop यूज़ कर रहा हूँ यह pen यूज़ कर रहा हूँ यह mobile यूज़ कर रहा हूँ यह lights यूज़ कर रहा हूँ अब यह software यूज़ कर रहा हूँ यह मुझे directly काम में नहीं आ रहा है यह बस तुम्हें पढ़ाने के लिए काम में आ रहा है तो यह मेरा direct demand या indirect demand है यह indirect demand जो directly consume नहीं किया जाता है यह बढ़ा रहा है आपको घर बनाना है let's say you want to construct a house अब house construction के लिए तुम machines ला रहे हो bricks ला रहे हो, cements ला रहे हो तो यह directly तो consume नहीं हो रहे है यह indirectly आपको यूज किया जा रहे that is why it is called as what? indirect demand for example demand for worker in sugar factory जो भी sugar worker ही नहीं यार machines use करो मैं बोला ना आपको मैं पढ़ा हूँ आपको पढ़ाने के लिए मैं laptop अगर use कर रहा हूँ अगर मैं mic यूज कर रहा हूँ ये pen यूज कर रहा हूँ तो ये direct demand या indirect demand है It is a indirect demand इन सब के basis पे मैं आपको service देख पा रहू Are you getting this? भाई समझ में आ रहा न सबको is that okay चल, see I need energy from you friend, अगर आप चाहते हो मैं रोज आऊँ, रोज पढ़ाऊँ, आपका revision ऐसे लो, next साथे तीन मैंने, तीन मैंने मैं आपका पूरा 12th का सब सब्जेक्स revise कर दू, तो all I wanted यार भाई, तुम communication करो मैंको answer दो, proper respond दो, then even I love to enjoy it, yes yes perfectly, indirect demand के बाद, तीसरा demand आजो बच्चो it is called joint demand, कौन सा demand बच्चो, joint, yes तीपक joint demand क्या, when two or more goods are demand jointly to satisfy single what, it is called joint demand मतलब, for example भाई जब आपको एक के साथ दूसरी चीज लेनी पड़ेगी, तो उसको हम कौन सा demand बोलेंगे, joint, यार imagine करो, मैं car खरीदा, बस car खरीदने से काम तो नहीं होगा, ना car खरीदने के बाद, साथी साथ car के साथी साथ, आपको petrol भी लगेगा, ऐसा हो सकता sir, car खरीदा, petrol नहीं bike खरीदा, बिना petrol के चलेगे, नहीं, तो यार, एक चीज खरीदा, उसके साथ, दुसरा खरीदना ही पड़ेगा, इसको कौन सा demand बोलेंगे, we'll call it, joint demand, what demand you will call it, joint demand, is that okay, और examples दो या समझ में आगया, तो DIG, चंपूचीन में, D, direct demand, I, indirect demand, joint demand, अब आगे चलते, next question आ रहा बच्चो, composite and competitive demand, right, composite demand क्या, तो joint demand मतलग है, जब दो एक साथ यूज करना, right, shirt करीदा, तो pen करीदना पड़ेगा, shoes करीदा, तो socks करीदना पड़ेगा, toothbrush करीदा, तो toothpaste करीदना ही पड़ेगा, am I right, school गया, तो books लाना ही पड़ेगा, तो यह सब joint की demand है, mobile करीदा, तो sim card करीदना ही पड़ेगा, so they all are different examples of what demand, joint demand, is that okay, यहां तर clear है, that's good, चौता demand आजाओ, बच्चो composite or competitive demand, composite demand क्या है, the demand for commodity, which can put to several use, मतलब, ऐसा product, जिसके multiple use होंगे, उसको हम composite demand बोलेंगे, ना make use an ink, ना बुच्चो, मस्त है न, मतलब, product which have multiple use, multipurpose use, is called as what, composite demand, example बच्चों, उनने electricity बोला, electricity कितनी चीज़ होंगे है, electricity से mobile चलता, electricity से laptop चलता, electricity से घर में बल्ट चलता, electricity से fridge चलता, electricity से आजकल, dead body भी चलाई जा रही है, electricity से ही fan चलता, electricity से ही यह machine, washing machine चलती, मतलब, यह light के अनेक uses है, that's why we call it, what demand friend, we call it composite demand, what demand, composite, did you get this, अब यह, उसके आगे चलते हैं, the next title is called as competitive demand, question is what is competitive demand, so simple it is demand for goods, which are substitute for each other, मतलब, ऐसी चीज़े हैं, जिसके अनेक substitute, just for example, देख लो, सबसे बेस्ट, tea और coffee, मतलब, which are substitute for each other, competition है, उन प्रड़क्ट में, जब प्रड़क्ट में, competition है, तो उसको मैं कौन सा demand बोलूँगा, बच्चो, competitive demand बोलूँगा, रहिट अन्मोल, yes, for example, भाई, activa लेलो, और access लेलो, competition है या नहीं है, obviously है, mobile में लेलो, apple लेलो, नहीं तो आप, oppo, vivo, और even samsung, तो इन सब में competition, यह कौन से demand होगे बच्चो, they all are competitive demand, did you get this, so अभी तेक मैंने, नहीं तो clear है, चलो, meaning of demand बोलो, desire, willingness, ability, DAO, तीन वर बोला थान, desire, willingness, ability, is that okay, चलो में सब जल्दी जल्दी आंसर करो, I want everybody answering, all of you with us, please kindly answer, और सिर आंसर मत दो, एक काम और करो, वो like a button दवादो, भाई, demand का मतलब क्या, desire, ability, willingness, is that okay, desire, ability and willingness, demand का मतलब ख्लियर है, types of demand बोलो, D, I, J, चंपू, चिन में, क्या है बच्चों बोलो, D, I, J, चंपू, चिन में, D, direct demand, I, indirect demand, J, joint demand, उसके बाद C, composite demand, again C, competitive demand, are you sure, any problem with that, सम्झा, can we go ahead, have you understood, can we move ahead, yes, yes perfectly, अब आगे चलते हैं, इतना clear है, यहां तर clear है, okay, ठीक है, that's wonderful, उसके आगे, D, I, J, चंपू, चिन में, उसके बाद बच्चों, factor affecting demand, यह IMP मार्क कर लो, factor affecting demand, 4 मार्क के लिए, इसको बुलते है, determinant of demand, right, IMP, 3 मार्क के लिए, either they'll ask you for, 4 मार्क is what I am expecting, ठीक है न, 4 मार्क का कोश्चन, determinant of demand, IMP मार्क कर लो, इसमें, सबसे most important, दो कोश्चन है, law of demand, with exception, और determined of demand, यह 100% आएगा, board exam में, समझारों, 100% आएगा, एक क्या, determinant of demand, और दुसरा क्या, factor affecting demand, ठीक है, can we go ahead भाई, अच्छा, determinant of demand पढ़ाने से पहले, मुझे सिर्फ आप से बात करनी, सर, you know it morning, मुझे सिर्फ यह बोलो, यह जो मेरा, यह initiative है, is it worth for you, यह रात को 9.45 आना, everyday किक लेक्चर लेना, 7 days में ECO, फिर OCR में से रिवाइस करना, क्या यह फाइदे मन्द है क्या आपको, is it worth for you, I want you please reply, यह जो से होता है सर, मतलब यूज अमांट टाइम इस टेकन, इनर्जी इस टेकन, आना, at the end, so I want to know whether it is really worth for you or not, यह काम में आ रहा है आप सब के, respond me quick, yes sir, yes, so you want me to continue for this, do you want me, इस प्रोसेस से में आपको ECO, OCM, SP, अकाउंस पूरा रेविजन मार दू है, से board exam तक पूरा, I know it यार, बहुत लोग ने late study स्टार्ट की होगे, बहुत सारे लोग का concepts खाली होगे तो, that's why I said कि नहीं, कुछ तो initiatives लेना चाहिए, ठीक है ने, that's one, अच्छा, अब इसके लिए आपको एक चीज और करना पड़ेगा, मेरे साथ, सरसे मेरे साइड से मेना नहीं होनी चाहिए, two, three things I want, first thing, everybody, एक टाइम फिक्स करते है, कौन से टाइम बेटर रहेगा for taking this lecture, जिस समय मज़ तुम खा भी लो, आराम से बैटो, ताकि मैं proper आके पढ़ा के जो, 9.45 या 10 ओक्लॉक, 10 to 10.30, या 9.45 to 10.30, रहें, हाँ, ये सबसे बेस्ट रहें है, पढ़नेगा, आज के टॉपिक्स में, मैंना हाफ ही पार्ट कंटीनू किया, हाफ अफ इट इस लाइक 10.15, अच्छा, मैं पूरा ट्राइ करता हूँ, जितना ज़्यादा हो सगया, 10.30 तक लेने के लिए, ठीक है ना, चलेगा, चलो, और क्यूक्ली रिकॉल कर लेते हैं, यहाँ तक सब कुछ क्लियर है, ठीक है, ठीक, ठीक, दन, यह दो बार हम लोग दो दीन का एक्स्पेरिमेंट रहा है, बिकास कैसा होता है, लेट नाइट सटड़िंगा, बच्चा पढ़ेगा, नहीं पढ़ेगा, मैं बच्चे लोग को मोबाइल यूज करना रहता है, मैं बोलो, मोबाइल यूज करें ना, बढ़ाई के लिए यूज करें, यही सोच के, I am coming at this time, ठीक है, तो चलो, अब आगे चलते हैं, तो तीन कंसेप्स क्लियर है, अब इस चाप्ट, यह सबसे most important chapter, आपके board exam का, और इसमें सबसे most important questions, determinant of demand and law of demand, यही सबसे most important questions, चलो, तो अब यह notebook में, आप सब लोग में साथ लिख लो, factor affecting demand, मतलब demand किन कारणों से impact होता है, मतलब ऐसी कौन-कौन सी चीजे हैं, जिसके कारण भाई हमारा demand बदलेगा, what are the factors that affects demand, so give the title everybody, चलो लिखो, determinant of demand, क्या चीजों से demand impact होता, यह title समझा ना, demand किन चीजों से impact होता, yes, तो सबसे पहला कारण, सबसे पहला कारण, जिससे demand impact होता होता है, उसको बुलते है price, सबसे पहला कारण क्या रहा है, price, चलो लिखो, factor of 51 में सबसे पहला है price, भाई याद सब तुम ही बता हो सर, कोई चीज खरीदें या ना खरीदें, तो यहर हमारा interest, हमारी चाहत, हमारी like, dislike, बस उससे ज़्यादा जरूरी उसका price होता है, यार, किसको नहीं चाहिए BMW, सबको चाहिए BMW Audi, किसको नहीं चाहिए यार, ब्रह्मा सिंसीटी में, F-Residency में flat, सबको चाहिए, बड़ प्रॉब्लम की धर होती, पैसे में ना, सबसे बड़ा चीज पैसा आ जाता बीच में, तो सबसे पहला factor, जो demand को impact करेगा, वो क्या है, price, right, hello, are you getting this everybody, the first factor that affects demand, is price, अच्छे एक काम करना था बच्चो, मैं ये पूरा concepts, पूरा revise करूँगा, actually आज, पहले काम करते, मैंने जैसे बताया था, कि इस chapter का, हम लोग important questions ले लेंगे, और question के साथ ही साथ, revision ले लेंगे, right, ये दिखो, ये आपके textbook का question है, अभी ये textbook के questions में से, मैंने आपको पहली बोला, भाई ये जो textbook के पीछे का question है, fill in the blank, ये दिख रहा, ये table, ये chapter सबसे most important chapter है, सबसे most important chapter, इस chapter में ये दो question नीचे दिख रहे, question number six, state and explain the law of demand with exception, सबसे most important, ये आपके board exam में, आठ mark का बेटेज रखेगा, आठ mark का, और नहीं तो determined और demand, बर determined demand normally, चार mark के लिए पूछेगे, अच्छा, ये table भी इस question दे दिया, तो अच्छा है, ये सीधा, ये table type का question आएगा, तो चार mark का आजाएगा, ये चार mark का question है, सर, याद रखो, कितने marks का है, चार marks का, अब यहाँ देखो, ये market demand का, ये दो questions ऐसे हैं, और उसके बाद, मैंने आपको पहली बोला, जैसे होता ना कि, सर, कौन से subjects में, कौन सा chapter पढ़ना, जब बच्चों आप time से, लेट चल रहे हो, जैसे पढ़ाई तो चालू करनी थी, April माच, पढ़ा भी उतनी पढ़ाई हुई ही नहीं, बोर एक्जाम फेब में है, तो ऐसे कि, इसमें सबसे पहले, कौन सा chapter खत्म करो, तो जिसमें सबसे ज़्यादा बेटेज है, economics का, सबसे ज़्यादा बेटेज और chapter जो है, वो है chapter number two, chapter number two, which is, sorry, वैसे देखाई थैं, तो ये demand वाला chapter, अब इस demand में से, fill in the blanks आपको कर लेना है, give reason कर लेना, distinguish इन तीनों में से, fix आएगा, उसके साथ ही साथ, फिर, ये table based question आएगा, और सबसे most important question है, EC में से एक question, fix आपके board exam में आएगे, state and explain the law of demand with exception, and explain the determined of demand, तो मेरा lecture का पूरा process कैसा होगा सर, मैं जब भी आपको रो जाऊंगा, तो सबसे पहले chapter का नाम बता दूँ, दूसरा chapter में क्या-क्या पढ़ोगे, बता दूँ, तीसरा उसका important question दे दूँगा, और फिर चौता मेरे पास अगर time बसता है, तो वो concepts explain कर दूँ, order of chapter ऐसे रहेगा, is that okay, जब भी मैं आपको पढ़ा रहू, जब चार चीज बताऊंगा, पहला chapter में क्या-क्या पढ़ना है, दूसरा, कितने marks का weightage है, तीसरा, उस chapter में सबसे most important questions क्या है, और चौती चीज, जिस, चौती चीज सबसे important उसके साथी साथ, उसके concept explain कर दूँ, right, are you getting this, तो ये question number 6 लिख लिए, is that okay everybody, message me bhai, message me everyone, yes sabreen, yes nayan, yes buddhisha, yes deepak, now where are you, yes anmol, I want everybody messaging, are you sure, ये question important ले लिया क्या boss, okay perfect, perfect, perfect deepak, perfect, भाई सोना नहीं है, सोना नहीं है 10.30 तक, साला सुबे साथ मुझे बुलाओ, तो भी सूते रहते हैं, राज को साड़े सूते रहते हैं, yes seven, perfect, चला, next, आते, तो भाई, one at a time, coming back, तो पहला यहां तक clear किया, हम लोग ने, मीनी और डिमांड, अब यार, determined और डिमांड में, हम लोग पढ़ रहे थे हैं, किन चीजों से डिमांड इंपाक करता है, यह चारवांग का question है, पहला कारण है price, अच्छा, यह याद कैसे रखेंगे यार, तो मैं आपको shortcut बात में दूँगा, pick word याद रखना, pick, PIC pick, P मतलब price, I मतलब income, C मतलब comp, तो मैं आपको end में, board exam के लिए short acronym दूँगा, जिससे answer लन हो जाएगा, आप ही मुझे सिफ इतना करना है, कि आपको उसको, यह determined वाला question आज इतना cover up करना है, देख अपने पास 5 से 10 मेंट है, यह question, यह question ले आज या, it is like we'll take it tomorrow, what do you want me, you want me to take right now, or it's like we'll start from tomorrow, आज अच्छी चीज है कि मैं textbook display कर पा रहा हूं, और साथी साथ communication मौर ज़्यादा effective हो जा रहा है, right, yes, एक काम करते हैं, थोड़ा से quickly recall करते हैं, इस chapter में क्या-क्या पढ़ेंगे, चलो मेरे साथ बोलो, 5 concepts पढ़ेंगे, कितने concepts, 5, मैं थोड़ा बार बार रिपीट करने की कोशिश करता हूं, reason is, it's just first time, slowly, gradually, आप और हम एक दूसरे से connect कर लेंगे, ऐसे, and then, फिर communication और effective होगा, ठीक है, चलो, इस chapter का weightage कितने मांग्स है, 12 से 14 मांग्स, ठीक है, next, types of demand, बोलो, पहला, meaning, सबसे पहले meaning पढ़ोगे, दूसरा, types of demand पढ़ोगे, तीसरा, determinant of demand पढ़ोगे, चौथा, law of demand पढ़ोगे, पाँचवा, change in demand, or, change in demand, or, or, variation in demand, उसमें से, सबसे most important questions कौन से हैं, determinant of demand, and law of demand with exception, यह सबसे most important question है, 8 mark के लिए और 4 mark के लिए, table वाला question भी आपको करने, next, क्या-क्या पढ़ाया, meaning or demand चलो, बोलो मिझे, meaning or demand, what लिखो, DAW, लिख दो चल्दी, DAW, demand में DAW, DAW में D मतला, desire, A मतला, ability, W मतला, willingness, पिर दूसरा प्रशना आतर, types of demand, types of demand में किया आएगा, D, I, J, चंपू चिन में, D, I, J, चंपू चिन में, D मतला, direct demand, I मतला, indirect demand, J मतला, joint demand, C मतला, composite demand, and again, C मतला, competitive demand, चलो, बोलो, types of demand, D, I, J, चंपू चिन में, D मतला, direct demand, I मतला, indirect demand, J मतला, जॉइन डिमार्ड, C मतला composite डिमार्ड, अगें C मतला competitive डिमार्ड, डिमार्ड जो आप सीधा प्रड़क खरीद के कच्छिम करते हो, उसको क्या बलेगे, direct डिमार्ड, इन डिमार्ड क्या होगा है, जो indirectly आपको help करता है, जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, तो मेरा laptop, मेरा mobile यह मुझे मदद कर रहा हूँ, आपको पढ़ाने के लिए, तो यह सब मेरा indirect demand है, joint demand, दो चीज एक साथ लेनी पड़ती है, car लिया तो petrol लेना पड़ेगा, mobile लिया तो sim card लेना पड़ेगा, तो यह कौन से demand है, joint demand, composite, एक चीज के multiple uses, right, multiple uses, जैसे light के बहुत सारी uses, milk के बहु और last को, last को competitive demand, मतलब जो एक दूसरे के competition मेरेगा, is that okay, done friends, actually I am even I am done with it, because morning 7 o'clock, batch चालो करना है, 6.30, so done for today friend, whatever it will continue tomorrow, how was the experience honestly, is it worth, just tell me, other than that now we have to say good night, yes boss, just make sure यह जो भी हो सके, जितना revision लिया है, यह आपके front circle को circulate कर दो, 12 standard के board, यह इस कैसा है sir, इतने साल से पढ़ा रहो, तो end में क्या लगता है, जिसके काम में आ जाए, जिसके काम में मेरी teaching आ जाए, I am done, so make sure यह share कर दो, जिसकी पढ़ाई 0 से रहेगा, कुछ तो काम होगा, तरीका तो पता चलेगा, कौन सा important chapter है, उसमें क्या important हो, उसका revision, ठीका, बाकी यहां से next hundred days, I will be taking this lecture properly, you revised entirely, I will stop with this for today, can we stop friend, can we stop today with this, yes, yes, perfectly, thank you friend, thank you for your feedback, we'll see it tomorrow, boss, like तो जरूर दे दे न, वो like से मेरा कुछ नहीं होगा, बढ़ ठीक है, बच्चे अटेंड किये ते, वो समझ में आ जाएगा, मुझे, likes are the people who have attended the lecture, na, ठीक है, is that okay, यह देखो, मैं एक like देती है, दो like मिल गए, मैं मेरा देव, yes, can we stop and like and dislike, nothing to do with that, it is just that you have attended it, okay, thank you friend, we'll meet tomorrow, can we stop, okay, so now today we are stopping with this, perfectly fine, this was a good experience, yes, can we end the stream, yes, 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 thank you, thank you.